Welcome student health Prabha YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे राजस्थान में जो जो आपके मेडिकल क्षेत्र में जो एडमिशन होने वाले 2021 के में, उसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में गेन करेंगे। देखिए स्टूडेंट, राजस्थान में जैसे अभी बीएससी नर्सिंग हो, हो गया, जैसे पैरामेडिकल हो गया, फार्मेसी हो गया, बीपीटी हो गया, यहाँ तक कि जीएनएम हो गया, एएनएम हो गया, और भी अधिक कोर्सेज हैं, जैसे पैरामेडिकल हो गया, पैरामेडिकल में जैसे बीएमएलटी, डीएमएलटी और भी अधिक कोर्स हैं, उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा होने वाली है 2021 में। और आपको एग्जैक्ट फॉर्म डेट इस वीडियो में बताने वाले हैं कि किस, यानी कि किस डेट को फॉर्म निकलेंगे। जी हाँ स्टूडेंट, हमारे पास डेट आ चुकी है। तो राजस्थान में जो आपके एडमिशन होने वाले हैं मेडिकल क्षेत्र में, उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। और काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट करते हैं अपने डाउट के, उस डाउट का क्लियर भी इस वीडियो में करने वाले हैं। तो राजस्थान में मेडिकल क्षेत्र में सारे सभी एप्लीकेशन फॉर्म की बात करेंगे वन बाई वन स्टूडेंट, पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ स्टूडेंट। सबसे पहले हम हम चलते हैं व्हाइट बोर्ड पर। जी हाँ स्टूडेंट, वहाँ पर आपको पूरी जानकारी देंगे सभी कोर्सेज के बारे में, जितने भी कोर्सेज हैं उसके सभी फॉर्म डेट आपको इस वीडियो में बताए जाएंगे, एग्जैक्ट फॉर्म डेट। और फॉर्म डेट के बाद में जितने भी डाउट है आपके कोर्सेज के बारे में पूरे क्लियर करे जाएंगे, और किस प्रकार आपको स्टडी करनी है और किस प्रकार प्लान बनाना है स्टूडेंट, आगे क्या करना है स्टूडेंट, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ। तो चलिए व्हाइट बोर्ड पर हम चलते हैं। तो स्टूडेंट, हम व्हाइट बोर्ड पर आ चुके हैं। इस, इस व्हाइट बोर्ड पर हम चर्चा करने वाले हैं कि आपके जो ए, जो फॉर्म डेट है वो कब है और उसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए और आपको मतलब किस प्रकार से प्लानिंग करनी है, पूरी आपको एग्जैक्ट, एग्जैक्ट फॉर्म डेट है वो यहाँ पर बताई जाएगी। तो सबसे पहले हम पूरे जितने भी कोर्सेज हैं आपके मेडिकल क्षेत्र में सभी के बारे में चर्चा करने वाले हैं वन बाई वन। सबसे पहले राजस्थान में हम बात करते हैं बीएससी नर्सिंग के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट हमें कमेंट कर रहे थे कि सर, सबसे अधिक कमेंट आ रहे थे कि सर फॉर्म डेट कब है, बीएससी नर्सिंग की फॉर्म डेट बताओ, और किस प्रकार कौन सी, यहाँ तक कि कौन सी बुक परचेज करनी है और एनसीईआरटी पढ़नी है या आरबीसी पढ़नी है, यहाँ तक कि सिलेबस के बारे में अभी तक काफ़ी सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं। तो इस वीडियो में चर्चा होने वाली है। सबसे पहले आपका सबसे पहले डाउट था कि सर फॉर्म डेट क्या है। फॉर्म डेट अभी आपके हम बता रहे हैं, आपके फॉर्म डेट है वो 10 से 20 अक्टूबर के मध्य आपके फॉर्म आने की पूरी पूरी संभावना है, 90% संभावना है कि आपके जो फॉर्म है वो 10 अक्टूबर से 20 अक्टूबर के बीच में आ जाएंगे 100%, क्योंकि काफ़ी समय बीत चुका है और यहाँ तक कि आपके जो, जो एएनएम के फॉर्म है वो आ चुके हैं। तो बीएससी नर्सिंग के फॉर्म है वो अभी लेटेस्ट यानी कि न्यूज़ निकल कर आ रही है कि 10 से 20 अक्टूबर के मध्य आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिलीज कर दिए जाएंगे। और जबकि इसके एग्ज़ाम की बात करें और एग्ज़ाम की बात करें तो आपके नवंबर में इसकी एग्ज़ाम होगी, नवंबर लास्ट, नवंबर लास्ट में आपको इसकी एग्ज़ाम है वो कंडक्ट होगी। तो आपके पास काफ़ी कम समय इसकी तैयारी के लिए। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट अभी भी हमें कमेंट करते हैं कि सर सिलेबस के बारे में बताओ, बुक के बारे में बताओ। तो सबसे पहले हमने बुक पर एक स्पेशल वीडियो बना दिया जिसमें सभी बुक के बारे में बताया गया। यदि आप वो बुक पढ़ते हो तो उसमें आपके जो सौ में से लगभग सत्तर प्लस नंबर आने की आपके पूरी पूरी संभावना है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाकर देख सकते हो। और पूरी सभी हम इंग्लिश मीडियम वालों के लिए भी और हिंदी मीडियम वालों के लिए दोनों के लिए अलग अलग बुक हमने बता दी है बीएससी नर्सिंग की। तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में। दूसरी बात, काफ़ी सारे स्टूडेंट का डाउट था कि सर सिलेबस क्या है। सिलेबस के बारे में सभी के बारे में हमने स्पेशल वीडियो बनाया है, जबकि फॉर्म डेट के बारे में आपको बता दिया और आपको काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें आप दूसरे दूसरे विषय पर चर्चा करते हैं। दूसरा विषय क्या है यहाँ पर जीएनएम और एएनएम, जीएनएम और एएनएम। काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट करते हैं कि सर जीएनएम एएनएम के बारे में बताओ। तो जीएनएम एएनएम के जैसे आपके एएनएम के राजस्थान में एप्लीकेशन फॉर्म है वो रिलीज हो चुकी है। जी हाँ बिल्कुल, आपके एक अक्टूबर से इसके फॉर्म है वो अप्लाई होना शुरू हो चुके हैं और आपके आपको फॉर्म है वो ऑफलाइन फिलअप करना होगा। जी हाँ स्टूडेंट, आप किसी नज़दीकी ई मित्र पर जा सकते हो, वहाँ पर फॉर्म लीजिए और फॉर्म को यहाँ पर पूरा फिलअप कीजिए और वहाँ पर जमा करवाना होगा आपको। तो स्टूडेंट इस प्रकार से आपको जो है ऑफलाइन फॉर्म कंडक्ट करना होगा। और काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट कर रहे थे कि सर इसके लिए मतलब कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए। तो डॉक्यूमेंट्स में आपके सबसे पहले आपको टेंथ की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए, दूसरी आपके पास ट्वेल्थ की मार्कशीट होनी चाहिए, तीसरी आपको मतलब जो आपको जो फॉर्म लगेगा उसमें जाति जाति प्रमाण पत्र, मूल निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। यदि आपके पास कोई कार्ड है जैसे ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है या बी पी एल कार्ड है वो भी आपके पास होना चाहिए यदि आप बिलोंग करते हो, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी छूट मिलती है फीस में भी। और दूसरी बात आपको मतलब आपके स्कैन किए हुए साइन प्लस आपके पासपोर्ट साइज फ़ोटो इसमें आवश्यकता होगी और कोई भी इसमें जो है डॉक्यूमेंट्स नहीं आवश्यक है। तो ये डॉक्यूमेंट्स आपको इसके लिए ज़रूरी हैं। तो ए एन एम के फॉर्म तो निकल चुके हैं, अब बात करते हैं जी एन एम की। जी एन एम के बारे में काफ़ी सारे डाउट है। तो जी एन एम में मतलब ए एन एम केवल गर्ल्स कर सकती है, जबकि जी एन एम है वो एट्टी बाई ट्वेंटी ये इसमें रेशियो होता है। तो स्टूडेंट जी एन एम की बात करें तो जी एन एम की फॉर्म की डेट, एक्सपेक्टेड डेट हम इस वीडियो में बताएँगे। तो जी एन एम की फॉर्म डेट बताएँ तो सात से पंद्रह अक्टूबर के मध्य आपके फॉर्म है वो रिलीज हो सकते हैं। जी हाँ स्टूडेंट, ये एक्सपेक्टेड डेट है जी एन एम की। तो जी एन एम के जी एन एम में आपको ट्वेल्थ के आधार पर मेरिट बेस पर होगा स्टूडेंट। काफ़ी सारे स्टूडेंट कहते हैं कि सर इस बार जो है ट्वेल्थ में काफ़ी सारे हाई लेवल परसेंटेज गए थे, क्या मेरिट बेस होगा? जी बिल्कुल मेरिट बेस होगा स्टूडेंट हंड्रेड परसेंट, क्योंकि अभी आर यू एच एस का एग्जाम कंडक्ट करवाना है। तो स्टूडेंट ये हो गई जी एन एम की बात। अब कब बात करते हैं पैरामेडिकल। पैरामेडिकल में सबसे अधिक कंफ्यूज होते हैं स्टूडेंट पैरामेडिकल, क्योंकि पैरामेडिकल काफ़ी सारे कोर्सेज होते हैं, काफ़ी सारे की एग्जाम लगती है स्टूडेंट, काफ़ी सारे कोर्सेज की, और काफ़ी सारे कोर्सेज है वो जो मेरिट बेस होते हैं। इसमें आपको इस पैरामेडिकल पर स्पेशल वीडियो बनाया है जिसमें आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि किन किन कोर्सेज की एग्जाम लगती है और किन किन कोर्सेज की मेरिट बेस होती है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन वो आप देख सकते हो। लेकिन फिलहाल हम बात करेंगे कि जो एग्जाम लगती है और जो मेरिट बेस होती है, जो मेरिट बेस होता है उसको कंडक्ट आरपीएमसी करवाता है, जबकि इसे एग्जाम बेस वाले को आर यू एच एस. इसके एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें तो आर पी एम सी वाले यानी डिप्लोमा वाले एप्लीकेशन फॉर्म पहले लेट आएंगे, क्योंकि अभी काउंसलिंग का दौर चल रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी की काउंसलिंग अभी चल रही है, उसमें जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग है उसका रिजल्ट आ चुका है, सेकंड राउंड की जो है तैयारी चल रही है, उसके बाद ही आपके फॉर्म रिलीज होंगे। जबकि आर यू एच एस की बात करें तो आर यू एच एस में जैसा कि मैंने पहले बताया, जैसा कि बी एस सी नर्सिंग के आपको बताया जैसे 10 अक्टूबर से 20 अक्टूबर के मध्य हो सकते हैं, तो आपके भी ये 10 से 20 अक्टूबर के मध्य होंगे, क्योंकि आपके आर यू एच एस किस प्रकार फॉर्म जो है रिलीज करता है, क्योंकि आर यू एच एस है वो आपका बी एस सी नर्सिंग हो गया, पैरामेडिकल हो गया, फार्मेसी हो गया, बी पी टी हो गया, और यहाँ पर देखिए जितने भी कोर्सेज हैं उनके सभी के फॉर्म है राजस्थान में मेडिकल क्षेत्र में वो एक साथ एक ही डेट को रिलीज करता है। जी हाँ स्टूडेंट, और सभी के एग्जाम वो ऑनलाइन होती है, तो इसकी मतलब सभी के फॉर्म चाहे वो बी एस सी नर्सिंग हो, पैरामेडिकल हो, फार्मेसी, बी पी टी, इनके सभी के एक 10 से 20 अक्टूबर के मध्य आपके फॉर्म निकलने के 90% चांस है स्टूडेंट, ये हमारा दावा है। अगली बात करते हैं कि मतलब जी एन एम, अगली बात करते हैं जो काफ़ी सारे बेसिक हमें कमेंट करते हैं कमेंट सेक्शन में, उनके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जीएनएम के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले जीएनएम में क्या क्या कमेंट करते हैं कि जीएनएम कौन कौन कर सकता है, और मतलब जीएनएम में मतलब काफ़ी सारे स्टूडेंट ये भी कहते हैं कि सर जीएनएम यह बंद होने वाला है, और और भी मतलब अधिक डाउट है। देखिए जीएनएम अभी चलता रहेगा, इसके लिए कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, इसके अभी फॉर्म आने वाले हैं, 7 से 15 अक्टूबर के बीच इसके फॉर्म जो है रिलीज कर दिए जाएंगे स्टूडेंट। और कौन कौन सी जीएनएम में कॉलेज है, कितनी कट ऑफ रहने वाली है, इसका वीडियो भी हमने बता दिया है, और इसकी कट ऑफ इस बार हाई जाने वाली है। जी हाँ स्टूडेंट, 90 प्लस इसकी कट ऑफ जाने वाली है। जबकि आपके R U H S B S C nursing की बात करें तो उसमें भी काफ़ी अधिक कट ऑफ जाने वाली है। यदि आपको sms में नंबर लाना है तो 70 प्लस आपके मार्क्स होने चाहिए। इसका कट ऑफ का वीडियो कल ही बनाया था, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में स्टूडेंट। सबसे पहले बात करते हैं, काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट करते हैं कि कौन सी बुक पढ़नी चाहिए, बुक पर भी स्पेशल वीडियो बना दिया है, जबकि सिलेबस कौन कौन सा सिलेबस आता है उस पर भी वीडियो बना दिया और किस प्रकार पढ़ना है उस पर भी वीडियो बना दिया है। तो स्टूडेंट हम पूरी कोशिश करें कि आपका sms और आर यू एच एस में सिलेक्शन हो, गो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिले, तो, तो गवर्नमेंट कॉलेज मिले। और आपके लिए ऑनलाइन क्लासेज भी यहाँ पर कंडक्ट करवा रहे हैं कि ऑनलाइन क्लासेज के मतलब स्टूडेंट को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, तो मल्टीपल हमारी ऑनलाइन क्लासेज प्ले लिस्ट है, आप उसे देख सकते हो। दूसरा बात, दूसरी बात क्या है, काफ़ी सारे स्टूडेंट हमें कमेंट करते हैं कि सर हम आपसे मतलब जो है मतलब कांटेक्ट नहीं कर पा रहे, तो हमारे जो सोशल मीडिया जो प्लेटफॉर्म है उसके सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आप सिंपली अपने डाउट है वो क्लियर कर सकते हो स्टूडेंट। और सबसे पहले हम बात करते हैं कि काफ़ी सारे स्टूडेंट है वो हम मतलब कमेंट करते रहते हैं कि सर फॉर्म कब निकलेगा, काफ़ी सारे स्टूडेंट कहते हैं और सिलेबस क्या है, एग्जाम डेट क्या है, क्योंकि वीडियो को आप पूरा वॉच नहीं करते। वीडियो मतलब जैसे वीडियो आठ मिनट का है तो वीडियो कुछ तो क्या करेंगे, डेढ़ मिनट देखकर फिर बंद कर देंगे, फिर कमेंट करेंगे सर फॉर्म डेट क्या है। हालांकि मेंशन पूरा है वीडियो में। सबसे पहले वीडियो को पूरा देखिए आराम से, आपके पूरे डाउट है वो क्लियर होंगे स्टूडेंट, ये हमारे गारंटी है। अगर नहीं हो तो फिर हमें कमेंट कीजिए, कमेंट कीजिए स्टूडेंट। और आपके लिए मतलब हमने एक पोल भी डाला था, क्या आप हमें मतलब काफ़ी सारे स्टूडेंट वो फिर भी मतलब कमेंट से जो है अपने डाउट से संतुष्ट नहीं होते, तो क्या आ, हमें कमेंट करना है। हमने इंस्टाग्राम का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है, आप जाकर सभी फॉलो कर सकते हो, क्योंकि सभी लेटेस्ट न्यूज़ हम वहीं डालेंगे स्टूडेंट। अब से जितने भी लेटेस्ट न्यूज़ है इंस्टाग्राम पेज का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में आप जाकर फॉलो कर सकते हो। और हमने पोल डाला था क्या हम आपके लिए डाउट के लिए लाइव आए या नहीं आए स्टूडेंट, वहाँ पर आप लाइव में पूरी डाउट क्लियर पूछ सकते हो। उसका हमने पोल डाला था, यदि पोल जो है 80 प्लस होगा, 80% से ऊपर होगा यस में, तो हम लाइव आएंगे, वरना नहीं आएंगे स्टूडेंट। क्योंकि पिछली बार आए थे काफ़ी सारे कम स्टूडेंट लाइव आए थे और कमेंट में काफ़ी सारे कमेंट करते हैं कि सर क्या होगा क्या होगा। इस वीडियो में उम्मीद है पूरी जानकारी मिल गई होगी आपके। मतलब इस वीडियो में पूरी क्या चर्चा की गई कि अक्टूबर में आपके फॉर्म है वो सभी के रिलीज हो जाएंगे मे-, जो मेडिकल क्षेत्र में है, आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है स्टूडेंट। तो इस, इससे अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि मतलब जो R U H S entrance exam होता है उसमें किसी स्टूडेंट का मान लो सिलेक्शन नहीं हुआ तो उस स्टूडेंट को आगे क्या करना है और आपको सिलेक्शन के लिए क्या करना है स्टूडेंट, तो अगले वीडियो में कमेंट करें। उम्मीद है वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें, आपसे कोई भी अपडेट है वो मिस नहीं होगी, सबसे पहले अपडेट इसी चैनल पर मिलेगी आपको स्टूडेंट। तो स्टूडेंट वीडियो में इतना ही और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।